हलो फ्रेंट वेलकुम टो ओनलाइं फ्रीज स्टुडी फ्रेंड इस वीडियो हम देखने वाले से एक्जाम जो हुआ है थर्ड मार्च का फर्स शिप्ट हुई है उसका एक्जाम में लिए से दिखेंगे तक है अलड़ी मैंने जो है जी के और जी एस और करांट अफेर का वी फर्स शिप्ट या सेकंड शिप्ट या सेकंड शिप्ट जो ही तो खतम नहीं होगी आपनलाइ स्टाड़ भी नियुक्त अब बहुए लेकिन आपको उता दूं और जी यो कोशिन है यह फर्ट मार्च के छीप स्ट के मैं एक्जाम देखने के लिए मिले, यहाँ पर हम इनको solution मैंने अल्री कर दिया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह question एक पुछा था, first question क्या है, x minus y is equal to 4 दिया था, x into y दिया था 45, यहाँ से बहुत simple question है, देखी question, friend friend, देखी, यह question कितना है, simple है, आप यहाँ से पता जा लेंगे, 9, 5, 45 9, 5, 45 होते हैं, 9 और 9 में से अगर 5 घटाएंगे, तो कितने आएंगे, 4 आएंगे, ठीक है, कितने आएंगे, 4 आएंगे ठीक है, हमसे पुछा कहता है, x q minus y q, तो भाइजे, 9 का q कर लिजे, और 5 का q कर लिजे 125 हो गया, 7, 39 हो गया ओके, कितना हो गया है, यह 125 हो गया, 7, 39 हो गया, ठीक है, 5, 4, 4 गडाएंगे, ठीक है, 2, 2, 0 आएगा, ठीक है और 6 तो आएगा, 604 क्या आगे आँजे, आंसर हमारा 604 आंसर यहां पर आगे, बहुत simple question था, एक question था, 10 second का question था, पढ़ने की दिक्कती, बस इसका ठीक है, question था, A plus B is equal to 45 degree है, मतलब कि 10 अगर A दिया है, हमें 10 B दिया है, हमें दोनों का मान जो दिया है, वो 45 degree दिया है ठीक, कितना है 45, और 45 degree का मतलब क्या होता है, 1, 1 होता है, ठीक है और तो इन दोनों का मतलब क्यों होगा, यहापर 1, 1, plus कितना होगा, 1 यहापर ह Warsco plus करेंगे, 21 कितना होगा, ठीक है यह टु होगया है, और यहापर 2 into 2 कितना होगा, 4 यहापर answer कितना हागा, मारा 4 आएगा, कितना होगा, 4 answer हागा, बहुत basic concept पर question था अगला question क्या है x is equal to 2 दिया है 4 cos a plus sign sign sorry 5 sign a दिया है और उसके विराबार उसके बात दिया है y कमान दिया है 4 sign a minus 5 cos a अगर आप इन दोनों को जोड़ देते हैं x plus y कमान निकालेंगे तो आपके पास 1 4 बचेगा और 1 5 बचेगा तो एक 4 में square करेंगे ठीक है 16 जाएगा 5 के square में 25 हो जाएगा दोनों को plus करेंगे 41 आपका answer है कितना है 41 answer हैगा plus कर दीजे कोई रिक्कत नहीं है यहां से यहां से कड़ीए यहां पर 4 बचेगा यहां पर एक 5 बचेगा बस उसके इलावा कुछ भी नहीं था अगला कोशन देखे देखे बहुत basic concept पर कोशन है देखे अगला कोशन का ड्राइगा जो कोशन देखे अगला कोशन का है 4 नमबर का sign की power 2A है y की power 2B है z की power 2C है और यह यह सारे बराबर है और X की power अगर आपको एक और दिया है X square की power दिया है आपको Y, Z तो यहाँ पर आपको बूला भी है X, Y और Z जो है 0 का बराबर नहीं है तो 0 का बराबर नहीं है तो 1 के बराबर अगर हम मानते है थब को 1, 1, 1 रख लिजे अगर 1 की और 2 होगी 1 के और 2 अगर है तो कोई मतलब भी नहीं है तो 1, 1, 1 1, 1, 1 तीन बार अगर करेंगे तो तीन बार यह प्लस हो गया नीचे 1 ही आएगा BC का मतलब 1 ही आएगा ठीक है तो यहाँ पर कितना आएगा X बराबर अगर 1 लखेंगे 2 बरा और Z बराबर ही 1 रखेंगे तो आएगा हमारा 3 आंसर क्या आएगा 3 आंसर आएगा यही आपका अगला कोशिन देखेंगे 2 स्लेंडर दिया है 2 स्लेंडर की आपको रीडियस दी थी रीडियस का रेशो दिया था 3 बटे 4 height दिया height का रेशो जो h1, h2 दिया है वो 4 बटे 9 दिया था volume का रेशो आप सुझे था तो volume क्या होती है आपको pi r square h देखें वो होता ठीक है pi r square h होता लेकन यहाँ पर एक दिक्कत यहाँ पर है pi तो यहाँ पर अल्ड़री कटी जाएगी यह इसका रखने का कोई मतलब नहीं था तो pi मैंने नहीं रखी है 3 का score करेंगे 9, 4 का 16 करेंगे 4 से यहाँ पर 4 बर चली जाएगा 9 से 9 कट जाएगा तो 1 y 4 बचेगा तो 1 y 4 हमारा answer होगा ठीक है इसके बाद अगला गोशन था एक rectangle आपको दिया है इस परकार का ठीक है यहाँ पर बहुत ही अच्छा गोशन था यह अगर आपको मैंने आपको percentage बताया था percentage में जो है net percentage changes मैंने बताया थे कैसे निकालने है तो यह rectangle में आप use कर सकते हैं यहाँ पर उसने वोला 40% का decrease होता है 20% का increase होता है तो यह A B वाला जो rule होता है A plus B minus plus जो होता है A into B वाला rule लगा दीजे 100 लगा दीजे answer आजाएगा यहाँ पर देखी यह सी पिरकार में लगाया था area में changes हो रहा है इसलिए यहाँ पर minus ही लगाएंगे plus नहीं लगाएंगे already 20 minus का है ठीके तो यहाँ से बचेगा 20 यहाँ से 800 जाएगा 800 में 2-0 कटी जाएगी तो 8 बचेगा और यहाँ पर 20 में से 8 जाएगा तो 12% का changes आएगा increment कितने कागा 12% का changes आएगा अगला कोशिन दीखिंग कोशिन क्या है एक school में boys और girls के जो संख्या दीए वो 640 है boys और girls का जो ratio दिया है 5 अनुपाद 3 दिया है उसने बोला है girls जो है अब कुछ समय के बाद girls जो है 30 बढ़ गई है 30 बढ़ने के बदे अनुपाद बना है शहुदा अनुपाद 9 बना है अब देखि यहां से आपको पता है 640 की जो value है वो 8 के बरावर है 8 या याशने पांच और 3 आट होगाए एक की value कितने के बरावर 80 के बरावर है 5 की value कितने के बरावर होगी 3 की value 240 के बरावर होगी जली confession को society sum करना है तक है यह अतना हो गया उसने वहला 240 में 30 बढ़ाना है यानि गर्ल्स में 30 बढ़ाना है 270 हो गई 270 की यह वैल्यू है वो 9 unit के बरावर है कितने बरावर है अगर 9, 270 है यह 30 गुना है 9 का जो 30 गुना है तो यहाँ पर भी 30 गुना होगा 14 में 30 का इंटू करा है तो यह होगा 420 कितने बढ़ गए है 20 बढ़ गए है आगे अगर गुशन है 43 रुपय की धंडाशी है दू साल के लिए जो है दी जाती है और दू साल में 4 है 644 हो गई है ठीक है अब उसने बोला 10,104 की दाशी जो है 5 साल के लिए कितनी हो जाएगी कितनी हो जाएगी मतलब कितनी परसेंटेज की रेट से बढ़ेगी बो पहले हमें निकालने पड़ेगी कितनी हो जाएगी वो उसने बोलाए साधरन ब्याज के दर पर यह उसने SI दिया है कंपाउंट टर्श नहीं दिया है तो बहुत सिंपल कोशिन है 4 साल, 5 साल, 10 साल का निकाल लें है कोई दिकणत नहीं है 43 continue, 64% 644 हो गई आनि की 344 यह 324 का डिफरेंस है 344 डिफरेंस है और यहां पर कितना 43 गम्हें है 43 गम्हें हमने रखे यह 0-0 कटी जाएगी उसके всего हैएगा काटेंगे आप तो यह 8 परशंग या झा निकी 8, को साल का हमारे पस आ गया 8 परशंग यह करें कि rate परशंट अगर एक साल का आ हमारा CI, SI है तो यह आ जाए आएगा 4 परशंग यह निकी एक साल का जो लगेंगा 4 परशंग लगेगा अगर अगर हम आ आते हैं कि पर 10,104 पर 5 यहर का लगाना है 5 और यह परसेंटेज कितना है चार 20 तो बहिए 10104 का बहुत 20 परसेंट निकालना है आप चाहें 20 परसेंट निकाल लीजे ठीक है 1.2 multiple ठीक है यह अलड़ी मैंने बताया था आपको यह कि आप जब into करेंगे 1.2 multiple करेंगे तो पहले देखिए 2 का multiple कर दीजे ओके चारदुनी आठ देखिए पहले तो आप digit sum देखी जो आपका primary digit है कोई भी आपको option दिया option a b c d दिया है तो primary digit उसको देखने ही कोईस करेगा एक और दो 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 देट तक आप जो है एजुम कर सकते हैं तो 8 और 4 आ रहा है तो बिल्कु सिंपल कोईशन को टिक कर दीजिए नहीं तो आपको solution करना पड़ेगा इसका answer है बारा बारा 4.8 ठीक है 12, 12, 4.8 ठीक है आगे देखे अगला कोईशन ने आएक article दिया जो की 12% के लाब पर बिचा जाता है और उसपर discount दिया था 28% का और उसी पर जो है MRP आपको हदी ही आपने MRP जो करी ही उसपर 224 की है तो आपको cost price निकाल ली है तो simple question था आपको देखे cost price और mark price का ratio यहाँ पर देखे पता होने चाहे cost price के से निकालते है 100-D तो 100-D difference कितना है यहाँ पर D का discount जो है कितना है यहाँ पर 28% यहाँ एक 72 हो गया 72 100-D हो गया तो 72 यहाँ पर हमारा आगया कितना आगया 72 आगया ठीक है बटे में 100 प्लस आपका profit कितना हो 112 आठीक है तो काट दीजिए यह काटेंगे तो आपका यहाँ नौटे बातर ठीक है और 14 आगया जाएगा 14 अजल आपका 144 ठीक है कितना आगा 144 इसको फार्ष डिडिये कर रहा हूं यह एक्जाम है ठीक है किसी सामान को 10 परशन की हानी पर बेचता है और बेचता है अगर यदि यदि वह 20 परशन के लाप परसी चीज को बेचता तो 332 ज्यादा उसे मिलते यानि कि इन दोनों का डिफ्रेंस जो दि ऐक्वल कॉस्स पर बेचता इसके बाद 20 तक जाएगा ईनकी जो डिफ्रेंस है बो दिया है 30 का अटी का डिफ्रेंस जो दिया है 30 परशन का हानी पर यानि कि वो value जो है वो 90% है कितनी value पर 90% की value बिच रहा है तो मुझे 90% की value निकालनी है लेकिन मेरे पास 30% की value है यहाप तीन का अंटू कर देंगे आप तो कितना हो जाएगा यह 906 आपका आंसर यहाप आ जाएगा ठीक है अगला question पढ़ेंगे आपको एक triangle दिया है triangle में A B C एक point दियें इसके बाद C A B का midpoint D और B C का midpoint E आपको area दिया है पूरे whole तिरबुच का area ABC का 44 दिया है आपको बूचा है B D C का तो देखेंगे आपको ratio पता है यह 1 by 3 में जो है ratio रहेगा ठीक है 1 by 3 में ratio है तो 1 by 3 में जब ratio है तो 1 by 3 में जब ratio है चार की value दी है 44 ठीक है तो 1 की value कितनी होगी 1 की value होगी 11 कितनी होगी 1 की value होगी 11 ठीक है simple question अगला question है x plus by x plus by is equal to 8 by plus 8 by plus z is equal to 13 z plus x is equal to 17 और x square upon by z आपको निकालनी है तो पहली बात तो आपको यह निकालना है तीनों को plus कर दीजे तीनों को plus कर रहेंगा 8 10 10 और 38 और 38 और यहाँ पर कितना आगा 1 2 3 3 38 बटे और 1 x sorry 2 y 2 z और सब 2 2 होंगे तो यह कर देंगे तो यह आगा होगी ठीक है x plus by plus z की value होगी 19 जब 19 आगी तो आप value रख दी यहाँ पर value रखेंगे यहाँ पर रखेंगे value ठीक है आप यहाँ पर रख दीए आप तीनों value रख दीए तो x की value आएगी 6 आएगी y की value दो आएगी z की value आएगी 11 यहाँ पर रखेंगे आप जब 6 का स्कुर्ण 36 आएगा 2 2 इंटू करेंगे y से इंटू करेंग 11 ओके यह से काड़े दी डारे काड़े 36 बार ओके चैथी 18 ठीक है चले जाएगा 11 बटी 18 ठीक है 18 बटी 11 जाएगा ठीक है 18 बटी 11 जाएगा ठीक है 18 बटी 11 बचे का बाइस सन नीचे तो यह answer जाएगा अगला question देखी आपको दीए time in work दिया किसी काम को यह 24 दिन में करता है बटाना है आपको चैथी अकिले कितने दिन काम करेगा उस काम को कितने दिन में करेगा तो पहले तो आप काम निकाल लेज़े टूटल काम आपका 120 है लसे माइए का 120 120 वन ट्वेंटी चोबिस का अगर आप इंटू करेंगे 5 में तो आपको 120 आप तो पांच एक तो पांच आ गया 5 की पिसिशिए ओके B का पिसिशिए गा 8 की पिसिशिए से करेगा और C की पिसिशिए अलड़ी बाराज जाएगी ठीक है तो आपको पता A प्लस B जो है पहले काम कर रहे है 5 आप 3 13 13 तीरा इंटू 3 के ठीक है 39 39 काम हो गया है आपका तो यहाँ पर 1 ठीक है 81 कितना काम बचा है टूटल बच पंट देना कि ईकर जारे Son C का प्साय कितना की था अपयर राख़ा रहा रहा था की यहां पांपन जहा nouके चार आरजानएो है तो यह जरी जहारा लिए आप 6 322bnटे चार ठीक हैं तो यह आप डार्यक्यूशन करियेंगा ऑन्सर छी का ओप्षिन का यह जहारी송 का एशसे त पूचा है आपसे एक circle एक circle दिया हुआ है ठीक एक circle इसको पर गार दिया है okay दो cord दी है दो cord कॉन कॉन दी इस एक cord दी है ठीक है center है यहां से A है यह B है okay यह cmn अल्ड़ी यहां पर बना हुआ तो इसको भी देख सकते हैं ठीक है यहां से को मिला दी यह जो है यह point दिया यह point दिया ठीक है ओके तो आपको देखी यहां पर रहेंगल दिया है यह दिया 110 ओके यह दिया 130 ठीक है यह 130 और 110 कितना हो गए 240 होगए 240 माए 60 सार्ट तो बचएगा 120 ठीक है तो यह सरकल जो आदा जो बचा हुआ circle है उसकी value है 120 ठीक है तो यह circumference से पूचा है यानि कि कौन BAC पूचा है तो यह का अदा होता है यह कितना होगा 60 यह कितना होगा 60 degree होगा आंसर कहा रहेगा 60 degree हमारा answer है ठीक है आगे बढ़ेंगे अगला question एक rail है एक rail की rail जो है कंबे को 12 सेकिन पार करती है और वही rail जो है एक pull जिसकी जो लंबाई है या करें जिसकी low length है वो 130 meter है और उसे वो 36 सेकिन में पार करती है तो आपको बताना है कि rail की चाल कितनी है तो आप बहुत vivo करती है करें बेंख को आप अंस्पल से question को करेंगे जैंड को बात करें तूंटि-4 तूवर ke हइं टो जो है वए प्वंनिटल्ट सेकिन में जो है वो 170 meter चल रही है ठीक है तो यहां पर आप कितनी कितनी निकालेंगे speed निकालेंगे 170 अपोन कितना निकालेंगे 24 आपको एक किलो मीटर में में चाहिए ठीक अब है तो 18 बटे 5 का इंटू कर लेजे ओके तो यह 6 और इसके बाद आप जहाबर करेंगे तो यह 102 आ जाएगा अपन 4 आ जाएगा तो यहाँ पर आप कटेंगे पांच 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 दूनी 10 ठीक है बचा दो पांचोग 20 बचा फिर भी पॉइंट लगाएंगे फिर बचा टू पांचोग 20 24 25.5 किलो मीटर पर हावर ठीक है यह कोशन था जो कि हमें कोई भी कोशन ऐसा नहीं नज़र आया मुझे जो टाफ हो या फिर जो आपको जीब सा लगे जिसमें कोई दिक्कत हो ठीक है और यह कोशन आपको दिख रहे हैं यह कोशन जनरल आवेंड़ साइंस के जो आपको अभी बीपूछेगा थे फस्षिप में तो ऐसारा करतोंये है इतने भी मेंद को देखिवे हैं या मैंने बता हैं वह ही ही और एक subsequently यह यह आपके यह तो मुझे comment करके जोरू बताएगा अगर friends practice set लगाना चाहते है practice set के लिए बहुत सारी practice set डले हूं आप जाकर देख सकते हैं online free study पर friends और जितने भी question रहे गए उनके comment करके मेचेर बताएगे thank you for watching this video best of exam के लिए आपके result के लिए